हाई एवरीबन नमस्ते परणाम और स्वागत है आप सब का एक नए वीडियो में दोहजार तेश समाप्त होने वाला है और बहुत जल्द जो है दोहजार चोबीस आने वाला है यानि कि फर्स्ट जनवरी जिसको हम लोग नया साल कहते हैं और तमाम लोग जो उस दिन पाटी स और स्वाra का दारूबी और खुब चलता है लेकिन जितने भी पावर स्टार के फेन है पावन सिंग के लिए नया साल जो है एक तरीको नहीं बलकि नया साल पांच तरीक को मनता है, पांच जनवरी को इसलिए मनता है, क्योंकि पांच जनवरी को पावर स्टार पावन सिंग का बड़े है, और चितने भी पावन सिंग के फैन है, पावन सिंग के कटर फैन है, पावन सिंग के अधर्स मानते हैं, भाई मानते हैं, वैसक उस तरह के जो फैन है उनके लिए नया साल जो है एक जनवरी नहीं बलकि नया साल पांच जनवरी होता है और वैसा ही कुछ हाल इस बार मेरा भी है पिछले लगतार दो-तिन साल से खास करके जब से मतलब मुझे पहले नहीं जान करी था कि पहुन भीया का बड़े कौब है ले इसका इंदिजार हमेशा रहता है और जैसे कि लगतार पिछले कुछ वर्सों से पार्टी लखनव में मन रहा है पिछला साल भी मना था उसके भी पिछला साल जो है लखनव में ही मना था उसके पिछला साल मुंबई भी मना था तो लगतार जो है लखनव में मन रहा है दो- और इस बार भी बड़े जो पार्टी जो है लखनाव में ही मनेगा अब सर्प्राइज क्या हो गई तो पांच जनवरी आएगा तभी पता चलेगा लेकिन सुनने में आ रहा है कि पांच जनवरी को कोई बहुत बड़ा गाना डिलीज हो सकता है ऐसा कहा जा रहा है वैसे क्या स साल एक जनवरी आएगा उसके बाद पांच जनवरी तो ऐसे ही आ जाएगा और हर साल बड़े में कुई ने कुई गाना रिलीज होता है जैसे कि 22 में रिलीज हुआ था कि पांच जिए नाच के डिमपल सिंग के साथ और पिछला बार आया था पांच जो की हुमाच आई है अकांच दुबे थी साथ इस गाने में यह अच्छा सिंगी थी मुझे उतना ठीक से नहीं आदा रहा है तो यह दो गाना जो है पिछले लगाता दो बर बड़े में जो है सौंग आया था और इस पार देखिए 2024 के बड़े में कौन सा सौंग आता है पांस तारी को क्या पांस यह जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कर दीजेगा और वीडियो को सेयर कर दीजेगा यूटूब पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलोव कर दीजेगा चलि फिलाल के लितना ही जय हिंद जय भारत जय बिहार